आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरा नाम है prabhat tiwari, बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों prabhat tiwari study iq पे। दोस्तों आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं upsssc भर्ती दोस्तों वीडियो जिसको आप कहते हैं ग्राम विकास अधिकारी भर्ती 2018 के बारे में। दोस्तों ये भर्ती 2018 से ही विवादों में चली आ रही है और इस पर दोस्तों मामला कोर्ट में चल रहा है और पेपर कटिंग के माध्यम से दोस्तों दिखाएंगे कि क्या-क्या बातें हुई हैं और दोस्तों कोर्ट में क्या-क्या मामला हुआ है और अगली आज जो आपकी हियरिंग है कब की दी गई है। दोस्तों जो लोग चैनल पर नए आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को लाइक करेंगे, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय-समय तक पहुंचता रहेगा। दोस्तों इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कि वीडियो भर्ती 2018 को लेकर जो कोर्ट में मामला चल रहा है, आयोग से क्या-क्या जवाब मांगा गया है, क्योंकि इसमें बहुत, बहुत सी चीज़ें हैं दोस्तों जो कंट्रोवर्सी चली आ रही है। अभ्यर्थियों और आयोग के बीच में ज़बरदस्त पंगा चल रहा है। अभ्यर्थी, अ, भर्ती को लेकर कोर्ट चले गए हैं और आयोग है कि परीक्षा कैंसिल कराने पर, मतलब पूरा भर्ती निरस्त कराने पर, अ, लगा हुआ है। लेकिन जो इसमें अभ्यर्थी है जो मल्टीप्लिकेशन दायर किए हैं उनका कहना है कि नहीं, पूरी वैकेंसी को आप मत क्लियर, ओ, सॉरी कैंसिल करिए, आप जो है जितने भी लो-, लोग हुए हैं उनकी ज्वाइनिंग कराइए, ठीक है। लेकिन सरकार का कहना है कि इसको हम वैकेंसी को, अ, क-, मतलब कैंसिल करके फिर से आउट करेंगे। दोस्तों ये भी चर्चा करेंगे कि क्या पीटी पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों पीईटी यानी जो पेट का आपका एग्जाम होने वाला है दोस्तों 20 अगस्त को यहाँ पर, अ, प्रस्तावित किया गया है, क्या उस पर भी प्रभाव पड़ेगा, जानेंगे दोस्तों। और दोस्तों ये भी जानेंगे कि आयोग को इसमें क्या जवाब देना होगा, आयोग ने दोस्तों, अ, कोर्ट को क्या-क्या बताया है, कौन-कौन से हलफनामे दर्ज किए हैं, सारी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो में मिलेगी। और ये भी बताएंगे दोस्तों कि कोर्ट ने अगली तारीख, हियरिंग की जो अगली तारीख है वो कब दी है। पेपर कटिंग के माध्यम से दोस्तों सारी चीज़ें हम आपको दिखाएंगे कि कोर्ट ने अगली हियरिंग की सुनवाई कब दी है, ठीक है। क्या आयोग दोस्तों दोबारा एग्जाम कराएगा कि नहीं कराएगा, इसके बारे में भी पूरी जानकारी मिलेगी। तो चलिए सबसे पहले हम पेपर कटिंग को देखते हैं, ठीक है। ये देखिए वीडियो भर्ती धांधली की जांच रिपोर्ट तलब, यहाँ पर दिया दोस्तों प्रयागराज की खबर है, कल, आ, हाँ आज की खबर है दोस्तों, ये कल पेपर कटिंग के माध्यम से दिखाया गया था, तो आज मैं आपको दिखा रहा हूँ। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की वर्ष 2018 की ग्राम विकास अधिकारी, जिसको आप बीडीओ कहते हैं, वह ग्राम विकास अधिकारी समाज कल्याण पर्यवेक्षक के उन्नीस सौ तिरपन पदों की भर्ती की एसआईटी जांच की रिपोर्ट तलब की है। साथ ही इस मामले में दाखिल याचिका पर सरकार सहित विपक्षियों की ओर से महानिबंधक कार्यालय में दाखिल जवाब, जवाबी हलफनामे ढूंढकर पत्रावली के साथ पेश करने का निर्देश दिया है। यह आदेश न्यायमूर्ति अश्विनी कुमार मिश्रा ने विकास तिवारी या 124 के अन्य याचिका पर दिया है। याचिकाओं का कहना है कि आयोग ने ओएमआर सीट से परीक्षा ली है। 28 अगस्त 2019 को इसका परिणाम घोषित किया गया था, तो धांधली के आरोप लगे हैं। याचियों का कहना है कि 1553 अभ्यर्थियों का सत्यापन किया गया है और शासन ने 24 मार्च 2021 को भर्ती निरस्त कर दी, याचिका में इसे चुनौती दी गई। तो दोस्तों यहाँ पर जो अभ्यर्थी हैं ये कह रहे हैं कि नहीं, आप जितने भी पोस्ट हैं जिनका सिलेक्शन हुआ उनको ज्वाइनिंग दीजिए। 124 से अधिक लोगों ने इस पर मल्टीपिटिशन दायर किया है वीडियो भर्ती 2018 के लिए, और सरकार का कहना है कि इस भर्ती को हम निरस्त कर रहे हैं, दोबारा आपका फॉर्म फिलअप करवाएंगे और बहुत सारी चीज़ें होंगी। लेकिन दोस्तों भर्ती कोर्ट में पहुंच गई है और कोर्ट ने दोस्तों, ठीक है, कोर्ट ने, मैं बताना चाहता हूँ इनको जो डेट दे दी दोस्तों, इस बात को ध्यान रखना, कोर्ट ने इनको डेट दे दी है तेईस तारीख को, ठीक है, तेईस जुलाई को दोस्तों इनको डेट मिल गई है। और तेईस जुलाई दोस्तों हियरिंग बहुत जल्दी जल्दी सुनवाई हो रही है क्योंकि अभी इक्कीस जुलाई को हुई थी, ठीक है, इक्कीस जुलाई को आपको हियरिंग्स हुई थी और दो दिन बाद कोर्ट ने फिर से इसका डेट दे दिया है। तो अगली सुनवाई दोस्तों आपकी तेईस जून है और तेईस जून को, क्योंकि मुझे दोस्तों लगता है, ठीक है, क्योंकि जिस तरह से हियरिंग चल रही है दोस्तों, क्योंकि इसमें देखिए अभी यूपी ट्रिपल एस सी बहुत ज़्यादा ये कह सकते हैं जल्दी में है, तो हियरिंग दोस्तों जल्दी सुनवाई हो रही है और उम्मीद है दोस्तों तेईस तारीख को, ठीक है, तेईस जुलाई को, तेईस जुलाई को दोस्तों आपका जो वो है क्या कहते हैं फाइनल जो जजमेंट है वो आ जाएगा। क्योंकि दोस्तों अब इसमें हियरिंग इतनी जल्दी जल्दी हो रही है तो इसका मतलब है कि जजमेंट आने में बहुत ही जल्दी है। तो देखते हैं दोस्तों जजमेंट क्या आता है। वैसे तो दोस्तों जो ये कहते हैं ना नब्बे परसेंट आशा है कि आपका दोस्तों जनरल जजमेंट आएगा, ठीक है, जनरल जजमेंट आएगा। तो देखते हैं क्या होता है। तेईस जुलाई को दोस्तों हम देखेंगे, तेईस जुलाई को देखेंगे कि कोर्ट क्या आदेश देती है, क्या भर्ती को निरस्त करती है या फिर अभ्यर्थियों को कहना मानना मानती है जो अभ्यर्थी गए हैं कोर्ट में, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही जानकारी थी दोस्तों, और प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करना दोस्तों। यूपी ट्रिपल एस सी से कोई भी इन्फॉर्मेशन जानकारी हो दोस्तों हमारे चैनल पर आपको सबसे पहले मिलेगी और सबसे सटीक जानकारी।